हेलो स्टुडेंट्स हावार यू वेलकम तो माई यूटूब चनल पंकच फिरीज गुलाटी स्टुडेंट्स आपको इस चनल पर नाकेवल ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन फिरीज के टॉप इसकी सबसे असान एक्स्प्रेशन देखने को मिलती है बलकि आज ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पाइए नोटिफिकेशन मेरी नई वीडियो का सबसे पहले इसी कैटिगरी में आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे बीएसी थर्ट से हैं कंप्यूटर प्रोग्रामिंग एंड थर्मो डैनमिक्स यूनिट 3 के सबसे पहले टॉपिक के बारे मिले इसका नाम है. वेशिक्स ओफ थर्मो डैनमिक्स लिए जो है बहुत ही इंपौर्टेंट ब्रांच है फिजिस की और थर्मो डैनमिक्स में हम क्या स्टडि करते हैं हम स्टडि करते हैं इंटर कंवर्जं बिटूइन हीट और फॉर्म सोफ अनर्जी मी means interconversion का मतलब क्या होता है heat का दूसरी forms of energy में convert होना और आप ये भी कह सकते हैं कि energy का heat में convert होना हम daily life पर example लेकर समझते हैं जब winter season होता है तो हम क्या करते हैं अपने हातों को रगड़ते हैं अपने हातों को रगड़ने का मतलब यह है कि we are doing some kind of mechanical work और वो mechanical work जो है वो heat energy में convert हो रहा है हमारी body में energy होती है जिसके द्वारा हम काम कर पाते हैं mechanical work कर पाते हैं हम cycle चला पाते हैं हम daily works daily दिन चर्या के जो काम होते हैं वो कर पाते हैं क्योंकि हमारे अंदर energy होती है उसी से mechanical work जो है वो perform करते हैं दूसी तरफ जो आपके car engine होते हैं बाइक engine होते हैं वो इसका उल्टा काम करते हैं वो क्या करते हैं वो heat को mechanical work में convert करते हैं जो काम हातों से रगड कर हातों को रगड कर हम कर रहे थे हम mechanical work से heat generate कर रहे थे जो engine होता है ठीक इसका opposite काम करता है वो क्या करता है वो heat को mechanical work में convert करता है तो students आए देखते हैं कि सबसे पहले कि what do you understand by thermodynamics means thermodynamics की आखिर्खा definition क्या है तो आप heading बनाएंगे thermodynamics the branch of physics in which we study about heat and its interconversion with other forms of energy thermodynamics physics की वो branch है जिसमें हम क्या study करते हैं heat and other forms of energy के बीच में होता है heat का दूसरी forms of energy में convert होना और energy का heat में convert होना यही दो चीज़े जो है हम thermodynamics के अंदर study करते हैं तो students thermodynamics की definition पढ़ने के बाद हम कुछ और definition देखेंगे जिन definition के पीछे जो concept आगर आप नहीं समझेंगे तब तक आप thermodynamics में आगे नहीं बढ़ पाएंगे तो सबसे पहली जो important definition आ रही है thermodynamics के अंदर वो है system तो students आईए बात करते हैं कि what do you understand by system देकि students anything under observation or you can say anything under investigation is your system for example एक example लेकर करते हैं मालेजी students यह हमारी water bottle है जिस पर पानी भरा हुआ है इसको आप study करना चाहते हैं तो यह आपका system बन जाएगा कोई भी चीज जिसको आप select कर लेते हैं study करने के लिए वह आपका system बन जाता है यहाँ पर study करने का मतलब यह यह नहीं है कि हमें यह बताना है कि इस water bottle का color क्या है यह कौन से brand की है यहाँ study का मतलब है thermodynamical point of view से study करना किसी चीज को अगर आप thermodynamical point of view से study करोगे तो वह आपका system बन जाएगा तो students आए देखते हैं कि system की definition क्या है system the part of the universe which is under observation is call system universe का कोई भी part जिसको आप under observation रखते हैं जिसको आप thermodynamical point of view से study करना चाहते हैं that is call system तो students अगली definition है important thermodynamics के अंदर वो है surroundings आये देखते हैं surroundings है हमारा क्या मतलब है देखे students ज्यादा तर लोग surroundings का गलत मतलब निकाल लेते हैं लोग सोचते हैं कि system को छोड़के इस universe में जो सब कुछ बचा है वो surroundings हैं कहने का मतलब यह है कि अगर यह water bottle मेरी system है इसको मैं study करना चाहता हूँ thermodynamical point of view से आसपास की वो जगह इस water bottle के आसपास की वो जगह जो इस system को influence कर सकती है that is called surroundings यह correct definition है surrounding की means part of the universe that can affect our system is called surroundings माली जी इस water bottle के अंदर ठंडा पानी है तो मैं नोर्थ इंडिया में बैठा हूँ तो अगर साउथ इंडिया में ओले पड़ते हैं किसी भी शहर के अंदर तो उसका इस water bottle के पानी के temperature पर कोई effect नहीं पड़ेगा हाँ अगर यह water bottle यहाँ पड़ी है और इस शहर में ओले पड़ते हैं तो उस चीज का effect जो है इसके ओपर जरूर पड़ेगा क्योंकि इसका पानी जो है उस case में ज्यादा देर तक जो है वो ठंडा रहेगा तो वो इ हमारे system को effect कर सकते है system को influence कर सकते है उसको हम बोलते है surroundings आए शुडेंट्स बात करते है next important thermo that definition in thermodynamics की जिसको हम बोलते है boundary boundary का आखिरकार क्या मतलब होता है तो students boundary के meaning को understand करने के लिए हम इस water bottle का example लेते हैं यह हमारा system है और इस system के अंदर पानी भरा हुआ है और इस system के जो आसपास की जगह है वहाँ पर air है means air यहाँ पर surrounding है और वहाँ पर पानी कम है water vapor कम है as compared to water present in our system तो हमारे system को surrounding से यहाँ पर कौन अलग कर रहा है water को air से कौन separate कर रहा है यह जो plastic covering है यह separate कर रही है water को air से तो इस case में जो boundary होगी वह यह हमारी plastic covering होगी means boundary वह envelope होती है जो system को surrounding से अलग करती है boundary को हम two types में classify कर सकते हैं एक boundary ऐसी होती है जो exchange of heat को allow करती है और ऐसी boundary को हम बोलते है डाया thermic boundary और एक ऐसी boundary होती है जो exchange of heat को allow नहीं करती उस boundary को हम बोलते है area-batic boundary इस case में जो boundary है हमारी वो diaphragmic boundary है क्योंकि अगर मैं इस water bottle को दो घंटे के लिए ऐसी ही छोड़ दूं तो इस water bottle का temperature जो है वो हमारे आसपास के temperature means room temperature के बराबर हो जाएगा means जो heat है air की वो इस boundary के through इस water में जा रही है और इस water के temperature को बढ़ा रही है और दी कब तक इसक temperature के बराबर नहीं हो जाएगा means इस case में यह जो boundary है यह exchange of heat को permit कर रही है अलाओ कर रही है तो उसको हम बोलेंगे डाय थर्मिक boundary boundary का को समझने के लिए हम दूसरा एक्जामपल समझते हैं में बास एक water bottle और है यह वो water bottle जो आप बहुत बार यूज करते हैं समर्स के अंदर पानी को ठंडा रखने के लिए इसमें आगर आपने पानी भर दिया तो बारह से लेके 15 घंटे का कि इसमें पानी जो है वो ठंड to be covering है यह exchange of heat को अलाव नहीं कर रही एक्सेंज ओफ हीट को पर मिट नहीं कर रही ना तो इस में से heat यहां से यहां जा सकती है सिस्टम स्रोंडिंग से सिस्टम में आ सकती है तो स्टेंट इस परकार की boundary को हम बोलेंगे एडियाबैटिक बाउंडरी आए देखते हैं definition क्या है boundary की फिर हम बात करेंगे types of boundary के बारे में boundary the envelope which separates our system from surroundings is fault boundary तो boundary के envelope होता है जो system और surrounding को separate करता है इसके बाद हम discuss करेंगे types of boundary और उनकी definitions types of boundary boundary can be classified into two types boundary जो है वो दो प्रकार की होती है नमबर वन डाय थर्मिक boundary बाउंडरी विच अलाओ एक्सचेंज ऑफ फिट्विन system and surroundings is called डाय थर्मिक boundary ऐसी boundary जो system और surrounding के बीच में heat exchange को अलाओ करें उसे हम बोलते हैं डाय थर्मिक boundary और डाय थर्मिक boundary का example मैं आपको इसमें से दिया था जो एर की हीट है वो इस वाटर में जा सकती है क्योंकि जो अंदर का टेंपरेचर है वो कम है बाहर का ज्यादा है और टेंपरेचर कब तक चलेगा जब तक वाटर का टेंपरेचर रोन टेंपरेचर के बराबर ना हो जाए तो इस केस में जो बाउंडरी होगी वह हमारी डाय थर्मिक के बीच में कोई भी एक्षेंग नहीं होता तो सुडेंट्स यह होते हैं इस वीडियो के अंदर हम इतना ही डिसकस करते हैं आज हमने पढ़ा थर्मोडैनमिक्स क्या होती है सिस्टम क्या होता है सुराउंडिंग क्या होती है बाउंडरी और उसके डिफरेंट टाइप्स त होगा मिलेंगे नेक्स्ट इंपोर्टन टॉपिक ऑफ थर्मोडैनमिक्स के साथ तिल दन थैंक्यों सो मच